दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं सात ऐसे मिस्टेक्स जो कि आप गाड़ी चलाते समय अगर आप अप्लाई करते हैं तो दोस्तों आपके गाड़ी का क्लच प्लेट बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा और आपको भारी खर्चे करने पड़ेंगे। तो चलिए दोस्तों जानते हैं आखिर वो सात कौन सी कमियां हैं जो आप गाड़ी चलाते समय अप्लाई न करें। दोस्तों नंबर एक, नंबर एक पे आता है कि अगर आप गाड़ी चला रहे हैं और आपकी गाड़ी चढ़ाई पर है, अगर आपकी गाड़ी रुक जाती है तो आप Half Clutch Me गाड़ी को ना रोकें। नंबर दो, नंबर दो पे आता है ट्रैफिक में आप अपनी गाड़ी का क्लच ज़्यादा समय तक दबाकर ना रखें। अगर आपकी गाड़ी वहाँ पे ज़्यादा समय रुकने वाली है तो दोस्तों आप अपनी गाड़ी को न्यूट्रल कर दें, उसके बाद क्लच पूरा छोड़ के रखें। नंबर तीन, नंबर तीन पे आता है अगर आपकी गाड़ी लो गियर पे है, मतलब कि जैसे एक नंबर या दो नंबर गियर पे है, आप अपनी गाड़ी का रेस ज़्यादा ना दें, मतलब ज़्यादा एक्सीलेटर देकर गाड़ी को ना भगाएं। दोस्तों आप अपनी गाड़ी का गियर चेंज करें, हाई गियर में डालें, लेकिन इंजन को ज़्यादा रेस न करें, नहीं तो आपकी गाड़ी का क्लच प्लेट ख़राब होने का चांस बढ़ जाता है। नंबर चार, नंबर चार पे आता है अगर आपकी गाड़ी ढलान पर मतलब डाउन हिल रोड पर चल रही है तो आप अपने गाड़ी का क्लच ना दबाएं उस समय जब आपकी गाड़ी अगर गियर में हो। लेकिन दोस्तों आपको इतना ध्यान देना है कि अगर आपकी गाड़ी डाउन हिल रोड पे चल रही है तो आपको कभी भी न्यूट्रल भी नहीं करना है, गाड़ी गियर में रखना है और गाड़ी का पूरा क्लच छोड़ के चलाना है। नंबर पाँच, नंबर पाँच पे आता है जब आप अपने गाड़ी का गियर चेंज करें तो दोस्तों उस समय आप अपने गाड़ी का पूरा क्लच दबाएं, कभी भी Half Clutch दबाकर गाड़ी का गियर चेंज ना करें। नंबर छः, नंबर छः पे आता है दोस्तों आपकी गाड़ी अगर हाई गियर पे है, जैसे कि तीन नंबर या चार नंबर गियर पे चल रही है, आपकी गाड़ी धीमी है मतलब कि स्लो चल रही है, तो आप अपनी गाड़ी को ज़्यादा रफ्तार देने के लिए Half Clutch लेकर के ज़्यादा एक्सीलेटर का प्रयोग ना करें, इससे भी आपकी गाड़ी का क्लच प्लेट ख़राब होने का चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। अब बात करते हैं नंबर सात की। नंबर सात जो कि दोस्तों बहुत सारे DRIVER ये गलती करते ही करते हैं। जब मैं गाड़ी चलाना सीख रहा था दोस्तों तो मैं भी ये गलती करता था, गाड़ी चलाते समय क्लच पर पैर रख के गाड़ी चलाना। ये दोस्तों हालांकि आदत छूट जाती है कुछ दिन के बाद, लेकिन अगर आप एक नए DRIVER हैं तो आपकी आदत बन जाती है कि क्लच पर पैर रख के गाड़ी चलाना, इससे भी आपके गाड़ी का क्लच प्लेट जल्दी ख़राब हो सकता है। तो दोस्तों ये हैं सात कमियां जो कि DRIVER भाई गाड़ी चलाते समय करते हैं, जिसके कारण उनके गाड़ी का क्लच प्लेट जल्दी ख़राब हो जाता है और उनको भारी खर्चे देने पड़ते हैं। देखिए दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं अपने गाड़ी के बारे में। मेरी गाड़ी समझो कि चार साल के ऊपर हो गया, लेकिन दोस्तों अभी तक इसका क्लच प्लेट ख़राब नहीं हुआ है। हाँ, इस बार जब सर्विस सेंटर में गई थी, चार दिन पहले की बात है, चार दिन पहले जब गई हुई थी दोस्तों, तो गाड़ी का जो एडवाइज़र था उन्होंने चेक किया और बताया कि आपकी गाड़ी का क्लच अभी हार्ड हो रहा है, अगली बार आपको क्लच डालना पड़ सकता है। दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ मेरे गाड़ी का अभी किलोमीटर जो है वो कितना है वो मैं आपको पहले बता देता हूँ। दोस्तों अभी मेरी गाड़ी चली हुई है एक लाख छः हज़ार सात सौ इक्यासी किलोमीटर। दोस्तों इतना मेरी गाड़ी चल चुकी है, लेकिन अभी तक मेरे गाड़ी का क्लच प्लेट ख़राब नहीं हुआ है। हाँ, शायद अगली बार मतलब दस हज़ार किलोमीटर और चल जाएगी तो मेरे गाड़ी का क्लच प्लेट चेंज करना पड़ सकता है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर देना। अगर आप मेरे चैनल पे दोस्तों पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।